मेरा नाम आयूशी पटेल है और मैं लखनव योपी से रहने वाली हूँ बुद्देशवर पिंग सिटी मुहान रोड मैंने इस बार का नीट 2024 में एक्जाम दिया था और मेरे साथ इस बार बहुत बड़ा स्कैम हुआ है ये मेरा अड्मिट कार्ड है नीट का रिजल्ट जिस दन आया 4 जून को उस दन मेरा रिजल्ट नहीं खुल रहा था मेरे बार बार स्क्रीन पर दिखाया जा रहा था कि यो रिजल्ट इस नौट जेनरेट तो मुझे लगा कि 23 लाग बच्चे हैं हो सकता है कि ट्राफिक लगा हो साइट पर इसलिए मेरा र इमार टॉंड और डामेज्ट मिली है इतना सुनने के बाद में मैं और मेरी फैमिली पूरा शौक में चले गए लेकिन मेरी मम्मी उन्होंने मेरा बहुत सपोर्ट किया और मुझे डिप्रेशन में नहीं जाने दिया क्योंकि इतना देखने के बाद कोई भी बच्चा अपन हैं रात में हम उनके घर गए और वहां से हमने एंटिय को उन्हीं के मेल पे दुबारा रिप्लाई मेल भेजा और हमने एक फैक्स फाइल करा कि अगर बच्चे का ओएमार फटा है तो आप उसको प्लीज फटा हुआ ही उसको कम से कम उसका ओएमार तो दिखाया जाए तो य एक उटिय ने मेरे मेल पे ये मेरा ओमार भेजा बिलकुल टॉर्ण कंडिशन में इसको बार कोड को उन्हें ने फार बिलकुल ऐसा दिखाई दे रहे जिसे जान बूच के फाड़ा हुआ ये फटा ओमार मेरे स्क्रीन पर और ये मेल भेजा था जिससे पता जल रहे है ये मेरे पास में इसमें सारे बबल्स जैसे कि आप देख सकते हैं ये सारे बबल्स क्लियोरली विजिबल है अगर आप इस क्लियोरली विजिबल है सारे बबल्स एक एक बबल विजिबल है इसको जब हमने मानवली चेक किया तो हमको पता चला कि 715 ही आ रहा है मेरा नीट का स्क की से चेक किया था मैंने किसी क्वेशन पर कोई चालेंज नहीं किया यही मेरा फाइनल स्कोर था बबल बबल दिखाई दे रहा है एक एक साफ सा पूरा बबल इसको कोई भी चेक कर सकता है तो नेक्स डे इस इस चीज पर तुरंट आक्शन लेने के लिए हाई कोट में हमने प मेरी न्यूस जो देख रहा हूँ मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ जैसे सब बच्चे पढ़ते हैं यह मेरा थर्ड अटेम्ट था और मेरे फर्स अटेम्ट में नीट में 535 मार्क्स आये ते उसके बाद 570 मार्क्स आये और अब मेरे इतने मार्क्स आ रहे थे तो मैं इ मेरे साथ या मैं डिप्रेशन में गई तो मेरा नीट और पढ़ाई से विश्वास उठ चुका है क्योंकि मैंने पूरे साल इतनी महनत करी ना में सोई अच्छे से ना में खाया मैं अपनी कोचिंग में रही और मैं सिफ पढ़ी हूँ मैंने किताबें मतलब एकदम मैं बस जाती हूँ कि आप मेरी फीलिंग्स को समझें मेरे सारे मेरे पास जितने प्रूफ्स हैं और जो एंटीए से मेल आया है मुझो सपोर्ट करें और जस्टिस दिलाए कि मेरा पेपर दुबारा से चेक हो जो एह मेल मेल पे मेरा पेपर आया है वो चेक किया जाए और मेरा भी में नाम आये, जैसे सबका आया है क्योंकि मेरा रिजल्ट ही नहीं दिया गया मुझे I hope for the best और मैं आपसे support चाहती हूं जर्फ Thank you